Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel Panacea for Competitive Examinations and I am Piyush. तो इस पर्टिकुलर सेशन में हम बात करने वाले हैं जो आपका आज dfccil की तरफ से नोटिस आया है regarding the extension of date, यानी कि जो आपकी लास्ट डेट है फॉर्म फिलिंग की वो एक्सटेंड कर दी गई है और जो आपकी सीबीटी के लिए डेट है एग्जाम डेट वो भी थोड़ी सी आगे की गई है। ठीक है, थोड़ी क्या काफ़ी आगे हो गई है। देखो यहाँ पे जो लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन की वो यहाँ पर अब कर दी गई है twenty third of July up to eleven forty five hours, यानी कि यहाँ पे अब बहुत सारे बच्चों को दिक्कत भी आ रही थी, फॉर्म फिलिंग हो भी नहीं पा रही थी। ठीक है, वेबसाइट भी अभी काम भी नहीं कर रही थी पिछले एक दो दिन से। तो ये सब चीज़ें हम आपका खैर फॉर्म तो अब आप बहुत आराम से अपना भरते रहना, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। और सीबीटी यहाँ पर आपका सितंबर तक होगा, जहाँ तक आइडिया, आइडिया है मुझे तो सितंबर एंड तक हो जाएगा। बाकी बीच में तो आपका सिचुएशन सितंबर तक बहुत अच्छे से हो जाएगी, तो फर्स्ट वीक में भी हो सकता है। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं। चलो खैर, और तो कोई इसमें आपका कुछ खास है नहीं। तो बाकी देखो यहाँ पे अब आप इस ये जो आपको अपॉर्चुनिटी मिली है एक तरीके से, इसको आप आपदा में ना बदलें। मैंने देखा यहाँ पे कुछ बच्चे इस चीज़ से रो रहे हैं कि अब कंपटीशन बढ़ जाएगा। तो कंपटीशन तो डियर ऑलरेडी है। मुझे ये समझ नहीं आ रहा आपकी अप्रोच ये क्यों नहीं है कि मुझे जितना टाइम मिला है अब मैं बहुत अच्छे से एक एक चीज़ को कवर कर पाऊंगा, हंड्रेड प्लस मार्क्स भी आप स्कोर कर सकते हो, है ना। तो अब आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली है कि तीन चार महीने मिल गए। और हाँ, एक चीज़ ध्यान में रखो, ज्वाइनिंग तक का आपको वेट नहीं करना है, ज्वाइनिंग कभी भी आती रहे, हमें बस सीबीटी से मतलब है, क्योंकि आपका पहले सीबीटी होना है फिर आपका सीबीएटी होना है। तो सीबीटी वाला एग्जाम दो, सीबीएटी तो आपका क्वालिफाइंग है, ये आराम से हो जाएगा, साइको टेस्ट होता है मेनली इसमें, तो कुछ खास ये है नहीं। ठीक है, तो ये तो आपका बस क्वालिफाइंग है, कैसे क्या करना है वो मैं आपको दस से पंद्रह दिन में भी करवा दूंगा, उसके अच्छे से प्रैक्टिस कर लोगे हो जाएगा। तो सीबीटी आपका जब तक नहीं हो जाता तब तक बिल्कुल पढ़ाई में बिल्कुल लगे रहो और इसमें कोशिश करो अब आराम से हंड्रेड प्लस मार्क्स स्कोर करने की। हिस्ट्री ऑफ इंडियन रेलवेज़ की मैंने आपको नाइनटीन क्लासेस करा दी हैं, उनको अच्छे से कर लो, और क्लासेस भी दे दूंगा इसमें मैं आपको, जो करंट अफेयर वाली चीज़ें हैं या फिर जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें और जुड़ रही हैं ना, वो भी करा दूंगा। मैंने आपको कस्टमर रिलेशन स्टार्ट करवा दिया है, तीन क्लासेस मैं दे चुका हूँ कस्टमर रिलेशन की। जीके की क्लासेस आपकी चल रही हैं, तीन क्लासेस उसकी भी हो चुकी हैं। देन आपका आ, क्या बोलते हैं, जनरल साइंस की क्लास भी आज से स्टार्ट हुई है मॉर्निंग में। तो आपको बिल्कुल अब बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कर लेनी है। अब जो है ना आपका, जिस चीज़ के लिए आप लोग बहुत टेंशन ले रहे थे, इकोनॉमी एंड मार्केटिंग, ये भी मैं आपको पूरी अच्छे से करवा दूंगा, तो डोंट वरी, एक एक करके सारा कुछ करते जाएंगे। इवन आपका जो मैथ्स का सेक्शन है उसमें भी हम पूरा करेंगे, रीजनिंग को भी कंप्लीट करेंगे। ठीक है, एक एक सेक्शन अब मैं उठा के आपको करवाऊंगा, सबके मैं आपको कुछ कुछ मॉक टेस्ट भी करवाऊंगा, कुछ क्वेश्चंस भी करवाऊंगा इंपॉर्टेंट हर सेक्शन से। तो इवन अब ये जो टाइम मिला है, मैं चाहता हूँ कि मुझसे रिलेटेड जितने भी बच्चे हैं जो अच्छे से पढ़ रहे होंगे उन्हें यहाँ पे हंड्रेड प्लस मार्क्स अब स्कोर करने ही हैं कैसे भी। आपको ये टाइम मिला है, इसे वेस्ट नहीं जाने देना है। और जो आपकी कहानी है ना ज्वाइनिंग की, वो सीबीटी तक आपको करना है। सीबीटी तक अपना जो है अपना पहला जो एग्जामिनेशन होना है, इतना कम से कम पढ़ोगे उसमें हंड्रेड प्लस स्कोर करके आओ और फिर छोड़ो पढ़ाई लिखाई फिर, ठीक है ना, कोई कुछ नहीं करना आपको। एक बार इसमें स्कोर करके आगे जिस दिन एग्जाम है बिल्कुल अच्छे से अभी पढ़ो इतना कि आप इस सीबीटी में हंड्रेड प्लस स्कोर करो, फिर काहे का कॉम्पिटिशन यार, हंड्रेड प्लस अपने आप स्कोर कर लोगे, अपने आप आपका क्वालिफाई हो जाएगा, ये मैं गारंटी दे रहा हूँ। ठीक है, बस फिर आपको ज्वाइनिंग के लिए वेट नहीं करना, फिर जो भी आपको करना है ना एक्स वाई जेड, आपके पास जो भी चीज़ें बची हुई हैं, फिर अपना जो करना है करते रहो। क्लियर है? जैसे ही सीबीटी होगा अपना 10-15 दिन का टाइम निकाल के सीबीटी देना, इसमें इसके लिए पढ़ लेना, सीबीटी के लिए बताऊंगा क्या क्या पढ़ना है। फिर आपका बस डीवी के लिए आपको क्या पढ़ना है, फिर कुछ नहीं पढ़ना है, ठीक है ना। फिर छुट्टी आपकी आराम से, फिर जब ज्वाइनिंग होगी तब होती रहेगी। इसके अलावा जो आपको काम करने हैं, जो कुछ करना है करो फिर आराम से बैठ के, ठीक है। तो इस चीज़ को इस तरीके से लो। और अब आपके लिए यही थोड़ी सी गुड न्यूज़ है कि मैं आपको सब कुछ करवा दूंगा। अब खुश हो, अब थोड़ा सा खुश हो जाओ, डोंट वरी, धीमे धीमे करके अब मैं आपको सारा कुछ कराऊंगा, सारा कुछ। और हाँ, एक चीज़ और, डे बाई डे करते जाना, आप एक भी डे का मिस करोगे फिर आपका वो अगले दिन में ऐड हो जाएगा। वो सब मत करना, क्योंकि जब एक एक दिन का आपका ऐड होगा फिर मैं टेस्ट वगैरह भी लेता रहूँगा, तो उससे आपका जो पूरा का पूरा फ्लो है वो नहीं बिगड़ेगा। और इसमें कोई बड़ी बात नहीं है डीमोटिवेट होने में, ठीक है ना। डीमोटिवेट होना तो लाइफ का पार्ट होता है, ऐसी चीज़ें होती हैं तो डीमोटिवेशन होना ऑब्वियस है, बट कोई बात नहीं। जो बच्चों डिमोटिवेशन से निकल के राइट ट्रैक पे लगे रहेंगे, सिलेक्शन उनका ही होता है, ठीक है। कुछ बच्चों का सिलेक्शन क्यों होता है भाई, सबका हो सकता है क्योंकि सारे लोग पढ़ तो रहे हैं सारे लोग, लेकिन जो बिल्कुल भी इधर उधर ना होके, डाइवर्ट ना होके बिल्कुल अच्छे से मेहनत करता रहता है, एट द एंड उसका ही सिलेक्शन होता है, ठीक है। तो बिल्कुल भी इधर उधर डाइवर्ट नहीं होना। कंपटीशन, अब कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर फॉर्म की डेट बढ़ गई, कंपटीशन बढ़ेगा। अरे वहाँ क्यों जा रहे हो, यहाँ जाओ ना, अपने मार्क्स बढ़ाओ, ठीक है। ये अप्रोच रखनी है आपको, अपनी अप्रोच ही गलत लेके जाओगे तो कैसे क्या होगा। बोलते हैं ना लाइफ में वो कौन सी सीरीज आई थी, एस्पिरेंट्स की सीरीज आई थी ना, एस्पिरेंट्स, काफ़ी बढ़िया सीरीज थी वो, आई थिंक 3 या 4 एपिसोड थे उसके। तो उससे सीखो कुछ, जो भी चीज़ें आपको सीखने को मिले उनसे सीखते जाओ। और हमेशा लाइफ में एक बात ध्यान रखना कि आपके लाइफ में अप्स एंड डाउन्स आते हैं। मैंने आपको क्या क्या सिखाया है, 4 गोल्डन रूल सिखाए थे ना आपको मैंने। क्या सिखाया था उसमें अगर आपको याद हो, क्या क्या वो रूल्स थे। सबसे पहला रूल था आपका फोकस रखना है आपको, दूसरा क्या था हार्डवर्क करना है, तीसरा आपका क्या था डिसिप्लिन में रहना है। ये तीनों चीज़ें आपने सीख ली। अब फोर्थ मैंने आपको क्या बताया था, पेशेंस भी रखना है। ये चीज़ मैंने आपको समझाई हुई थी, मुझे पता था ये दिन भी कभी ना कभी देखना पड़ेगा, इसलिए मैंने पहले से आपको समझा के रखा था। फोकस, हार्डवर्क, डेडिकेट, जो डिसिप्लिन है वो कंपलसरी है, बट विदाउट पेशेंस कुछ नहीं होना। जो बच्चे पेशेंस खो देंगे ना, आप लोग खो जाओगे बीच में कहीं, और फिर लास्ट टाइम पे फिर जैसे ही नोटिस आएगा, अब अभी ऐसा ही कुछ बच्चों के साथ एटीसी में हुआ था, ठीक है, क्योंकि जो ए आई ए टी सी का पेपर हुआ उसमें भी ऐसा ही हुआ था कि कोरोना का टाइम आ गया था बीच में। जब आपका पेपर हुआ फिर तो पेपर के बस 5 या 6 दिन पहले आपका नोटिस आया कि आपका 6 डेज़ के और एडमिट कार्ड आने स्टार्ट हो गए थे 6 डेज़ में कि आपका पेपर है 6 डेज़ के बाद, तो फिर बच्चे बस वहीं ढेर हो गए आधे के आधे, ठीक है, जिन्होंने प्रिपरेशन नहीं करी थी, जो कि लास्ट टाइम के लिए बैठे रहे, वहीं पर ढेर हो गए। और फिर लिटरली किसी का कुछ नहीं निकला, जिन बच्चों ने पहले से पढ़ाई कर रखी थी उन्हीं का एटीसी जाकर के निकला है, ठीक है, लिटरली बता रहा हूँ। तो ये चीज़ें हैं। और ऐसा ही आपका एसएससी के केस में भी हुआ है, जो बच्चे बीच में ढेर हो रहे हैं उनका नहीं निकलता है। अभी आप जो 2018 या 2019 वाला जो पेपर हुआ इन बच्चों का पूछना, जिन बच्चों का अच्छा हुआ, उन बच्चों के जिनके इंटरव्यू पड़े हुए हैं उनके जाकर के देखना, उन्होंने यही जो है अपने इस टाइम को, गोल्डन टाइम को अपना जिन लोगों ने यूज़ किया उनका हो गया, जिनका जिन्होंने थोड़ा सा डाइवर्ट हो गए जो लोग उनका नहीं हो पाया।
तो ये जो अवसर मिला है इसे आपदा नहीं बनाना है आपको अपने लिए, ठीक है। और प्रॉब्लम्स हैं यार, ऑफ कोर्स प्रॉब्लम है, डिमोटिवेशन है, सब कुछ आपका होगा, सब कुछ होगा, बट चीज़ें हमें ऐसे ही आगे बढ़ानी होंगी, ठीक है ना। तो अच्छे से बिल्कुल आपको पढ़ना है, मेहनत लगानी है, थोड़ा सा पेशेंस भी रखना है, कोई बात नहीं, दो तीन आपका महीने हो गई चीज़ें ऐसी, बट बस सितंबर तक की ही बात है। सीबीटी में बस ऐसा देके आना, मैं बस ये चाहता हूँ एटलीस्ट जो बच्चे मुझसे कॉन्टीन्यूसली अच्छे से पढ़ रहे हैं वो लोग सीबीटी में यार अब ऐसा करके आओ कि हंड्रेड प्लस मार्क्स तो आपके कहीं नहीं जाने हैं अब, ठीक है ना। करंट अफेयर पूरा पढ़ डालो, जीके का बारह नंबर का सेक्शन है तो जीके पूरा करो, सीआर में आपको करा ही रहा हूँ, सी जीके में आपको मैम इतना अच्छा कंटेंट दे रही है, उसमें एक्सप्लेनेशन भी सब कुछ मिल रहा है, कंप्लीट करो सारा का सारा। हिस्ट्री ऑफ इंडियन रेलवेज में एक सिंगल चीज़ नहीं छोड़ूंगा मैंने, अब कुछ छोड़ा ही नहीं हुआ है उसमें, बस करंट अफेयर और दो चार वीडियो और हैं वो और करवा दूंगा, ठीक है। तो बहुत अच्छे से करना है, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी करवा दूंगा, सब करवा दूंगा, लेकिन मुझे आप सभी से सिलेक्शन चाहिए, एटलीस्ट कुछ तो आपको इसमें, कुछ बच्चे तो मुझे चाहिए जो कि अच्छा स्कोर करें, और सिर्फ सिलेक्शन से नहीं, स्कोर से होता है, आपका स्कोर अच्छा जाना चाहिए, ठीक है। समझ में आ रही है मेरी बात? तो बिल्कुल अच्छे से मोटिवेटेड होके पढ़ते रहना है, ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी। और इसके अलावा ये चीज़ ध्यान रखना, आप एक दिन में कम से कम चार से पाँच घंटे पढ़ते रहो, ठीक है। इसके अलावा जो चीज़ें मुझे पता है कई सारी यार प्रॉब्लम्स होती हैं, मैंने भी बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करी, तो बहुत यार दिक्कत होती है कि ये काम भी करना है, हो सकता है कि कुछ ज्वाइन कर लें, ये जॉब ज्वाइन कर लें, जो भी करना है करो यार, दैट्स ओके, बट आपको चार से पाँच घंटे पढ़ने के लिए भी निकालने हैं, ठीक है ना। बात मेरी समझ पा रहे हो आप लोग? तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं, आई होप समझ गए होगे आप सब लोग, ठीक है ना। तो अच्छे से आप लोग पढ़ाई करो and thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.